शान्ती मुर्ली के तारिक है दो अगस्ट दो हजार चौबिस बाबा ने कहा मीठे बच्ची तुम्हारे नीजी संस्कार पवित्रता के है तुम रावन के संग में आकर पतित बने अब फिर पावन बन पावन दुनिया का मालिक बनना है प्रश्न अशान्ती का कारण और उसका निवारन क्या है उत्तर में बाबा ने बताया अशान्ती का कारण है अपवित्रता अब भगवान बाप से वाइदा करो कि हम पवित्र बन पवित्र दुनिया बनाएंगे अपनी सिवल आई रखेंगे क्रिमिनल नहीं बनेंगे तो अशान्ती दूर हो सकती है तुम शान्ती स्थापन करने के निमित्त बने हुए बच्चे कभी अशान्ती नहीं फैला सकते तुम्हें शान्त रहना है माया के गुलाम नहीं बनना है ओम शान्ती बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं कि गीता के भगवान ने गीता सुनाई एक बार सुना कर फिर तो चले जाएंगे अभी तुम बच्चे गीता के भगवान से वही गीता का ग्यान सुन रहे हो और राजयोग भी सिख रहे हो वे लोग तो लिखी हुई गीता पढ़कर कंठ कर लेते हैं फिर मनुश्यों को सुनाते रहते हैं वह भी फिर शरीर छोड़ जाए दूसरे जनम में बच्चा बने फिर तो सुना न सके अब बाप तुमको गीता सुनाते रहते हैं जब तक तुम राजाई प्राप्त करो लौकिक टीचर भी पाथ पढ़ाते ही रहते हैं जब तक पाथ पूरा हो सिखाते रहते हैं पाथ पूरा हो जाता फिर हद की कमाई में लग जातें टीचर से पढ़े कमाई की बुढ़े हुए शरीर छोड़ा फिर दूसरा शरीर जाकर लेते हैं वो लोग गीता सुनाते हैं अब इससे प्राप्ती क्या होती है, यह तो कोई को पता नहीं, गीता सुना कर फिर दूसरे जनम में बच्चा बना तो सुना न सके, जब बड़े हो, बुजुर्ग बने, गीता पाथी हो, तब फिर सुनावे, यहां बाप तो एक ही बार शांती धाम से आकर पढ़ाते है, फि हमको राजयोग सिखा कर हम अपनी घर ले जाते है, जिनको पढ़ाता हूं, वह फिर आकर अपनी प्रालप्त भूगते है, अपनी कमाई करते है, नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार धारन कर फिर चले जाते है, कहां? नई दुनिया में, यह पढ़ाई है ही नई दुनिय मनुष्य तो यह नहीं जानते कि पुरानी दुनिया खतम हो, फिर नई स्थापन होनी है, तुम जानते हो, हम राजयोग सिखते ही है नई दुनिया के लिए, फिर न यह पुरानी दुनिया, न पुराना शरीर होगा, आत्मा तो अविनाशी है, आत्माई पवित्र बन, फिर पवित्र दुनिया में आती है नई दुनिया थी जिसमें देवी देवताओं का राज्य था जिसको स्वर्ग कहां जाता है वह नई दुनिया बनाने वाला भगवान ही है वह एक धर्म की स्थापना कराते है कोई देवता द्वारा नहीं कराते देवता तो यहां है नहीं तो जरूर कोई मनुष्य द्वारा ही ज्यान देंगे जो फिर देवता बनेंगे फिर वही देवताईं पुनरजनम लेते लेते अभी ब्राम्हन बने है यह राज तुम बच्चे ही जानते हो भगवान तो है निराकार जो नई दुनिया रचते है अभी तो रावन राज्य है तुम पूछते हो कलियूगी पतित हो या सतियूगी पावन हो परन तु समझते नहीं अब बाप बच्चों को कहते है हमने पाँच हजार वर्ष पहले भी तुमको समझाया था हम आते ही है तुम बच्चों को आधा कल्प सुखी बनाने फिर रावन आकर तुमको दुखी बनाता है यह सुख दुख का खेल है कल्प की आयू पाँच हजार वर्ष है तो आधा आधा करना पड़ेना रावन राजिय में सब देह अधिमानी विकारी बन जाते है यह बाते भी तुम अब समझते हो आगे नहीं समझते थे कल्प कल्प जो समझते है वही समझ लेते है जो देवता बनने वाले नहीं वह आएंगे ही नहीं तुम देवता धर्म की कलम लगाते हो जब वह आसूरी तमो प्रधान बन जाते है तो उनको दैवी जाड का नहीं कहेंगे जाड भी जब नया था तो सतु प्रधान था हम उसके पत्ते देवी देवता थे फिर रजू तमो में आई पुराने पतित शुत्र हो गए पुरानी दुनिया में पुराने मनुश्य ही रहेंगे पुराने को फिर से नया बनाना पड़े अब देवी देवता धर्म ही प्रायह लोप हो गया है बाप भी कहते है जब जब धर्म की गलानी होती है तो पूछा जाएगा किस धर्म की गलानी होती है जरूर कहिंगे आदी सनातन देवी देटा धर्म की जो मैंने स्थापन किया था वह धर्म ही प्रायह लोप हो गया उसके बदले अधर्म हो गया है तो जब धर्म से अधर्म की व्रिधी हो जाती तब बाप आते है ऐसे नहीं कहेंगे धर्म की वृध्धी, धर्म तो प्रायः लोब हो गया, बाकी अधर्म की वृध्धी हुई, वृध्धी तो सब धर्मों की होती है, एक क्राइस्ट से कितनी कृष्चिन धर्म की वृध्धी होती है, बाकी देवी देवता धर्म प्रायः लोब हो गया, प अपने धर्म भी एक ही होता है और तो सब ठीक चल रहे हैं सब अपने अपने धर्म पर कायम रहते हैं जो आदी सनातन देवी धेता धर्म वाइसलेस था वह वीशिस बन पड़े हैं हमने पावन दुनिया स्थापन की फिर वही पतित शुद्र बन जाते हैं अर्थात उस धर्म की गलानी हो जाती है अपवित्र बनते तो अपनी गलानी कराते हैं विकार में जाने से पतित बन जाते हैं अपने को दीवता कहला नहीं सकते हैं स्वर्ग से बदल नर्ग हो गया है तो कोई भी वाह वाह पावन है नहीं तुम कितने छीची पतित बन गए हो बाप कहती है त उनको वाह वाह फूल बनाया, फिर रावन ने तुमको काटा बना दिया, पावन से पतित बन गए हो, अपने धर्म की ही हालत देखनी है, पुकारते भी है कि हमारी हालत आकर देखो हम कितने पतिद बने हैं फिर हमको पावन बनाओ पतिद से पावन बनाने बाप आते है तो फिर पावन बनना चाहिए औरो को भी बनाना चाहिए तुम बच्चे अपने को देखते रहो कि हम सर्वगुन संपन्न बने हैं हमारी चलन देफताओं मिसल है देफताओं के राज्य में तो विश्व में शान्ती थी अब फिर तुमको सिखलाने आया हूँ विश्व में शान्ती कैसे स्थापन हो तो तुमको भी शान्ती में रहना पड़े। प्रतिग्या करते हैं फिर माया के गुलाम बन पतीद बनना चाहते हैं अबलाओं पर अत्याचार वही करते हैं जो प्रतिग्या भी करते हैं हम पवित्र रहेंगे फिर माया का वार होने से प्रतिग्या भूल जाते हैं भगवान से प्रतिग्या की है कि हम पवित्र बन, पवित्र दुन्या का वर्सा लेंगे हम सिवल आई रखेंगे, अपनी कूद रिष्टी नहीं रखेंगे विकार में नहीं जाएंगे, क्रिमिनल रिष्टी छोड़ देंगे फिर भी माया रावन से हार खा लेते हैं तो जो निर्विकारी बनना चाहते हैं, उनको तंग करते हैं इसलिए कहा जाता है, अबलाओं पर अत्याचार होते हैं पुरुष तो बलवान होते हैं, स्त्री निर्वल होती है लडाई आदी में भी पुरुष चाते है क्योंकि बल्वान है स्त्री नाजुक होती है उनका कर्तव यही अलग है वह घर सम्हालती है बच्चे पैदा कर उनकी पालना करती है यह भी बाप समझाते है वहां तो होता ही है एक बच्चा सो भी विकार का नाम नहीं यहां तो सन्यासी भी कभी कभी कह देते है कि एक बच्चा तो जरूर होना चाहिए क्रिमिनल आई वाले ठग ऐसी शिक्षा देते है अब बाप कहते है इस समय के बच्चे क्या काम के होंगे जबकि विनाश सामने खड़ा है सब खतम हो जाएंगे मैं आया ही हूँ पुरानी दुनिया का विनाश करने वह हुई सन्यासियों की बाद उन्हों को तो विनाश की बाद का मालूम ही नहीं तुमको बेहत का बाप समझाते है अब विनाश होना है तुम्हारे बच्चे वारिस बन नहीं सकेंगे तुम समझते हो हमारे कूल की निशानी रहे परन्तु पतित दुनिया की कोई निशानी रहेगी नहीं तुम समझते हो पावन दुनिया के थे मनुश्य भी याद करते है क्योंकि पावन दुनिया होकर गई है जिसको स्वर्ग कहा जाता है परन्तु अब तमोप्रधान होने कारण समझ नहीं सकते है उन्हों की दुरिष्टी ही क्रिमिनल है इसको कहा जाता है धर्म की गलानी आदी सनातन धर्म में ऐसी बाते होती नहीं पुकारते है पतित पावन आओ हम पतित दुखी है बाप समझाते है हमने तुमको पावन बनाया फिर माया रावन के कारण तुम पतित बने हो अब फिर पावन बनो पावन बनते हो फिर माया की यूध चलती है बाप से वर्सा लेने का पुरुशार्थ कर रहा था परन्तु फिर काला मूह कर दिया तो वर्सा कैसे पाएंगे बाप आते है गोडा बनाने देवताई जो गोडे थे वही काले बने है देवताओं के ही काले शरीर बनाते है क्राइस्ट बुद्ध आदी को कभी काला देखा देवी देवताओं के चित्र काले बनाते हैं, जो सर्व का सदकती दाता, परमपिता परमात्मा सर्व का बाप है, जुसको कहते है, परमपिता परमात्मा आकर लिबरेट करो, वह कोई काला थोरी ही हो सकता है, वह तो सदेव गोडा, एवर प्योर है, देवताओं को महान अत्म कहा जाता है स्रे कृष्ण तो देवता हुआ अभी तो कल्यूग है कल्यूग में महान आत्मा कहा से आए स्रे कृष्ण तो सत्यूग का फर्स्ट प्रिंस था उनमें दैवी गुण थे अभी तो देवता आदी कोई है नहीं साधू संथ पवत्र बनते है फिर भी पुनर्चनम विकार से लेते है फिर सन्यास धारण करना पड़ता है देवताय तो सदेव पवत्र है यहां रावन राज्य है रावन को दस शिर्ष दिखाते है पाच स्त्री के पाच पुरुष के यहां भी समझते है पाच विकार हर एक में है देपताओं में तो नहीं कहेंगे न वह तो है ही सुखधाम वहां भी रावन होता तो फिर दुखधाम हो जाता मनुश्य समझते है देवताय भी तो बच्चे पैदा करते है वह भी तो विकारी ठहरे उन्हों को यहाँ पता ही नहीं है देवताओं को गाया ही जाता है संपूर्ण निर्विकारी तब तो उन्हों को पूजा जाता है सन्यासियों की भी मीशन है सिर्फ पुरुशों को सन्यास कराए मीशन बढ़ाते है बाप फिर प्रवृत्य मार्ग की नई मिशन बताते है, जोडी को ही पवित्र बनाते है, फिर तुम जाकर देवता बनेंगे, तुम यह सन्यासी बनने के लिए नहीं आये हो, तुम तो आये हो विश्व का मालिक बनने, वह तो फिर ग्रिहस्थ में चनम लेते है, फिर निकल ज तुम्हारे संसकार है ही पवित्रता के, अब अपवित्र बने हो, फिर पवित्र बनना है, बाप पवित्र ग्रिहस्थ आश्रम बनाते है, पावन दुनिया को सतयूग, पतित दुनिया को कलियूग कहा जाता है, यहां कितनी पाप आत्माएं है, सतयूग में यह बाते होती बाप कहते है जब जब भारत में धर्म की गलानी होती है अर्थात देवे देवता धर्म वाले पतित बन जाते है तो अपनी गलानी कड़ाते है बाप कहते है हमनी तुमको पावन बनाया फिर तुम पतित बने कोई काम के नहीं रहे जब ऐसे पतित बन जाते हो तब फिर पावन बनाने हमको आना पड़ता है यह ड्रामा का चक्र है जो फिरता रहता है हेवन में जाने के लिए फिर दैवी गुण भी चाहिए क्रोध नहीं होना चाहिए क्रोध है तो वह भी जैसे असुर कहलाएंगे बड़ी शांत चित अवस्था चाहिए क्रोध करते है तो कहेंगे इन में क्रोध का भूध है जिन में कोई भी भूध है वह देवता बन न सके नरसे नारायन बन न सके देफता तो है ही निर्विकारी यथा राजारानी तथा प्रजा निर्विकारी है भगवान बाप ही आकर संपूर्ण निर्विकारी बनाते है अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाब दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की भी, रुहानी मात पिता, बाब दादा को भी बहुत बहुत याद प्यार गुद मॉनिंग नमस्ते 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 बाबा धारिना के लिए मुख्यसार पहला पॉइंट बाप से पवित्रता के प्रतिग्या की है तु अपने को माया के वार से बचाते रहना है कभी माया का गुलाम नहीं बनना है इस प्रतिग्या को भूलना नहीं है क्योंकि अब पावन दुनिया में चलना है दूसरा पॉइंट देपता बनने के लिए अवस्था को बहुत बहुत शांत चित बनाना है कोई भी भूत प्रवेश होने नहीं देना है दैवी गुण धारन करने है धारना एक बार फिर पहला पॉइंट बाप से पवित्रता के प्रतिग्या की है तो अपने को माया के वार से बचाते रहना है कभी माया का गुलाम नहीं बनना है इस प्रतिग्या को भूलना नहीं है क्योंकि अब पावन दुनिया में चलना है दूसरा पॉइंट, देवता बनने के लिए अवस्था को बहुत बहुत शांत चीत बनाना है, कोई भी भूत प्रवेश होने नहीं देना है दैवेगुन धारन करने है वर्दान, फरिष्टी स्वरूप की सम्रीती द्वारा बाप की छत्र चाया का अनुभव करने वाले विख्नचीत भव अम्रित वेले उठते ही स्मृति में लाओ कि मैं फरिष्टा हूँ ब्रम्हा बाप को यही दिल पसंद गीफ्ट दो तो रोज अम्रित वेले बाप तादा आपको अपनी बाहों में समा लेंगे अनुभव करेंगे कि बाबा की बाहों में अतिंद्रिय सुख में जूल रहे है जो फरिष्टे स्वरुग की स्मृति में रहेंगे उनके सामने कोई परिस्थिती वा विखन आएगा भी तो बाप उनके लिए चत्रचाया बन जाएंगे तु बाप की चत्रचाया वा प्यार का अनुभव करते विखन जीत बनो स्लोगन सुख स्वरुब आत्मा स्वस्थिती से परिस्थिती पर सहच विजय प्राप्त कर लेती है स्लोगन एक बार फिर सुख स्वरूप आत्मा स्वस्थिती से परिस्थिती पर सहच विजय प्राप्त कर लेती है अच्छा, ओम शांती झाल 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 झाल